रेड़ी साब बच्छपन की बैग्राउंड मैंने आपकी देखी पढ़ाई में अच्छे थे टॉपर थे घरवाले खुछ रहे थे पिताजी भी पूलिस प्रधान थे दबदबा था तब से लेके मैं ये करूं मैं वो करूं मेरी मर्जी जो चाते हैं वो करते हैं वो ज़डूरी है अगर आगे आप तरक्की करना है तो हम जो सोचे हो किये तो हम कामयाब हो जाएंगे तो इसलिए मैं जो सोचा आज तो नतीजा आप देख रहे ना जो मनमानी से जो काम किया अज मुख्यमंत्री बने नहीं तो मैं भी सरकारी नाउकरी में नहीं तो सरकारी नौकरी में कुछ बनकर काम करते थे, otherwise हमारे रिष्तेदार फ्रेंड्स सब सारे युएस गे, युएस में एक साफ्टफेर इंजिनेरी या और कुछ बनकर काम करते थे, आज तो कहीं, कहीं तो कहीं नहीं, रिजल्ट्स हम देख रहा है, लेकिन यह भी सच है कि बच्पन में शरारते बहुत करते थे, और पकड़े भी नहीं जाते थे, अब पकड़े नहीं गया ना, शरारत किया, बोलके कैसे कह सकता हूं, पकड़े गया तो पता लगता था कि हम शरारत कर रहें, अब पकड़े नहीं गया ना, बहुत सारी चीजें आपकी मनमानी की दिखाई देती हैं आपकी मदर पुराने घर में रहना चाहती थी 300 सार पुराना घर था आपने उसको डिमोलिश करा दिया मदर को बताया निए उनको हैदराबाद बुला के हां किया वो पुराना घर ता मतलब हमारे परिवार दादा पर दादा दा दीये सो गर है बहुत बड कि मदर ऐसे कह रहे है कि मैं जितना दिन जोंगा मैं यहां यही घर पर रहता हूं तो मैं सोचा था यह तकलिफ दूर करने के लिए तो मैं हैदरबाद बुलाया जैसे भी बेच दे के पूरा घर दोर दिया आफ्टे के बद पता लग गए कि घर तो माने बहुत गुसा किये इसा कैसा करते हैं मन में आया कर दिया जब महबत कि आपने तो भी मैंने सुना कि इंटर कॉलेज में लड़कियों के इंप्रेस करने के लिए पूरा दम लगा दिया था अज़े लोव मैरेज करना है तो कुछ ना कुछ करना ही पादे लेकिन मैंने सुना कि लड़की के पेरेंट्स राजी नहीं थे और लड़की को उन्होंने दिल्ली भेज दिया था आपसे बचाने के लिए तो दिल्ली कहां दुर है साथ समंदर के उदर रहा तो पी जा रहहे है आजकल दिल्ली आना क्या बेज़िए ते महीं भी आया ता दिल्ली कुछ अभी देख दे लिए फिर आप आज बिला है तो फिर कैसे किया वो शादी? तो अरेंज़, लव कम अरेंज़ मारेज़, तो हम लव किये वो लोग अरेंज़ किये मारेज के लिए आपकी बैग्राउंड देखें तो आप अच्छे ओरेटर हैं, पेंटर हैं, राइटर हैं, थिंकर हैं, तो राजनीती में क्यों आ गए? राजनीती हमारा बड़ा भाई पुलिस डिपार्टमेंट में क्यों करते थे, हमारे गाउं के बारे में तो आपको पता है, हमारे गाउं ऐसा गाउं है, कि 2,000 लोग कुछ ऐसा पॉपलेशन हैं, मगर हमारे गाउं फैक्शन विलेज हैं, मतलब गाउं में हमारे जो दाया इन लोगों से हमेशा मारंपिट, माडर्स, यह ऐसा कुछ बाइक्ग्राउंड है, पापा के लिए भी माडर केस में कन्विक्शन हुआ था, सेशन कोर्ट में, उसके बाद हाई कोर्ट में अक्विटल हो गए, वो बाता लगे, गलत कि ऐसा ऐसा कुछ, मेरा बाई को तब ए गाउं के जो फैक्शन, जो ग्रूप्स, जो फाइट, जो गाउं पूरा, थीस, चालिस साल, कभी गाउं में कोई सुकुन से सोया नहीं, तो हमारे बड़े बाई को निकाल के उ पॉलिस डिपार्टमेंट में बढ़ती किया, ऐसे कनिस्टेबल, थब हमारे परिवार के ज़ इस्तेदर भी आते नहीं थे, कि अरे ये चोटे नोकरी करना क्या है, इन लोगों के, तो हमारे बाई का ये सोचता, और ये पूरा सब लोग अपने बाद सुनना है, तो राजनीती में आना ये, राजनीती से अम सब कुछ कर सकता है, तो हमारे बड़े बाई हम लोगों को निकाल के जहां पर वो जाब कर रहे थे पड़ लिखने के लिए वहां पर लेकर गें क्योंकि तब जब तक हमारा केस नहीं हुआ तब भूत सारे नेता लोग हमारे गहाँ के आने है तो हमारे गर पे याना है और कहने जाने का इजाज़त नहीं थे किसी को भी कोई भी वोट म नेता लोग तो हमारे भाई ने सोचा कि वो नेता हम भी बन सकता है क्यों नहीं तो मैं सोचा क्यों नहीं बनेगे लेकिन यह सोचा था कि चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे चीफ मिनिस्टर तो मैं 2009 में सोचा था तो तेलंगान हो जाएंगे तेलंगान होने के बद मैं मुक्य करना है इतना confidence कहां से आ गया कि मैं Chief Minister बन जाओंगा clarity है हमारे सोच में कि चंद्रबाव ने एड़ू मुक्यमंत्री बन सकता है वाईस राहर शेकर एड़ू मुक्यमंत्री बन सकता है मैं क्यों नहीं बन सकता हूं वो भी middle class के है वो भी किसान के परिवार से आये हुए हम क्यों नहीं बन सकते हैं देखे ज्यादा तर लोग राजनीती में आते हैं पैसा कमाने के लिए आप हैं अपना घर फूक के तमाशा देख रहे हैं अभी कुछ पाने के लिए कुछ कोना है प्रापर्टी बहुत सारे करीच सकते हैं मगर राजनीती में एक बार हार गया ना फिर सब कुछ गया है तो सब कुछ जाने से प्रापर्टी गया है तो क्या परक्षबता है लेकिन वाइफ आपकी तयारत ही कि पंदरासो करोड रुपे की प्रापर्टी बेच दो और चुना लड़ो अभी कभी सब कुछ वाइफ को बोलके कि तो कुछ नहीं होता है कभी कभी करने के बाद बोलना है कभी तो यह आपकी आदात है माँ को बगार बताय किया वाइफ को बगार बताय किया कुछ चीज़ों ऐसे हैं कि हम करने का बाद दिखा सकते हैं सब कुछ पर्मिशन लेना है तो यतना आसानी नहीं है आसानी से पर्मिशन तोड़ी मिलेगा